Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 665 पर आ जाइए UPPCS के लिए और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम इंडियन पॉलिटी के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लेलिस्ट इस टेस्ट सीरीज़ की बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 665 तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए, थोड़ा तीव्र गति से चलेंगे हम। भारतीय संवैधानिक विकास के संदर्भ में प्रांतों से संवैधानिक सभा के सदस्य, बताइए संविधान सभा के सदस्य वही चुनने चुनाने की बात कर रहा है, तो प्रांतीय विधानसभा द्वारा निर्वाचित हुए थे, डी। तो कैबिनेट मिशन वर्ष 1946 में सर पैथिक लॉरेंस की अध्यक्षता में भारत आया और कैबिनेट मिशन ने 16 मई 1946 को अपने प्रस्ताव की घोषणा की, जिसके अनुसार संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं और देसी रियासतों के प्रतिनिधि द्वारा तय किया जाना, ठीक है, तय किया जाना तय किया गया, ठीक है, द्वारा किया जाना तय किया गया। अब देखिए प्रत्येक प्रांत को जो है उसकी जनसंख्या के अनुपात में अर्थात सामान्यतः 10 लाख की आबादी पर एक प्रतिनिधि के अनुपात में सीटों की कुल संख्या का आवंटन किया गया। और संविधान सभा के लिए हुए चुनाव में ब्रिटिश भारत के प्रांतों की दो सौ छियानवे सीटों में से कांग्रेस को 205 सीटों पर जीत हासिल हुई। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को किसने 15 वर्ष के लिए करने की बात की थी कि 15 साल का भी चुनाव दे सकता है, ठीक है, वोटिंग कर सकता है। मौलाना आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद। तो संविधान सभा में वयस्क मताधिकार के विषय पर बहस करने के दौरान मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने वयस्क मताधिकार को 15 वर्षों के लिए करने की बात की थी, ठीक है, जिसका समर्थन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी किया था। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं सदस्य थीं? कितनी थीं? पंद्रह थीं। पंद्रह के नाम दोहरा लीजिएगा दो तीन बार, स्टेटमेंट बनाकर पूछ सकता है। कौन कौन है वो पंद्रह महिलाएं? विजयलक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृत कौर, सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, पूर्णिमा बनर्जी, लीला राय जी, दुर्गाबाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, रेणुका राय, मालती चौधरी, दक्षयानी बेलायुदन और बेगम एजाज रसूल और एनी मस्करनी मसकरिनी और अम्मू स्वामीनाथन। और इसमें नहीं है तो मैडम भीकाजी कामा एक प्रश्न पूछा इससे रिलेटेड थंबनेल पर। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। भारत के संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था संविधान सभा को? इसका उत्तर पता ही होगा आपको, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा था। तो भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा। इस दौरान कुल बारह अधिवेशन हुए। संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया, अडॉप्ट किया गया, ठीक है। संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई थी 24 जनवरी 1950 को, याद रखना, जिसमें संविधान सभा के सदस्य द्वारा संविधान पर हस्ताक्षर किए गए, ठीक है।
यानी इससे पहले देखा जाए तो ग्यारह अधिवेशन हो गए थे। ये हस्ताक्षर वाला दिन बारहवा था, टोटल बारह हुए। अगर ऑप्शन में ग्यारह हो तो ग्यारह मारना, मतलब बारह नहीं हो तब ग्यारह मारना, ठीक है, बारह हो ग्यारह हो तो बारह मारना। और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हो गया। छब्बीस जनवरी को संविधान लागू हुआ था, इसलिए छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों से, ठीक है, सात प्रांतों में त्याग पत्र दे दिया था। क्यों दिया था कांग्रेस ने, क्यों किया था ऐसा? इनमें से कोई भी नहीं है, क्योंकि अंग्रेजों ने जो है भारतीयों की अनुमति के बिना उनका नाम द्वितीय विश्व युद्ध में दे दिया था। तो उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया और कांग्रेस चाहती थी कि ब्रिटेन यह घोषणा करे कि युद्ध का उद्देश्य साम्राज्यवाद का उदय होगा और युद्ध के पश्चात भारत को पूर्ण स्वतंत्रता दे दी जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं था। कांग्रेस जो है गवर्नर जनरल लॉर्ड लिनलिथगो के कथन से संतुष्ट नहीं थी। परिणाम स्वरूप हुआ क्या, कांग्रेस के मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया और इसमें मुस्लिम लीग को हर्ष हुआ, मतलब उसको खुशी हुई, और उन्होंने मुस्लिम लीग ने 22 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुक्ति दिवस मनाया। हालांकि पंजाब में, बंगाल में और सिंध प्रांत में गैर कांग्रेसी सरकार थी वहाँ पर, तो वहाँ मंत्रिमंडल काम करते रहे। नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा गया है एग्जाम में। इसका उत्तर है जवाहरलाल नेहरू। तो देखिए, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, याद रखना। संविधान सभा के संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा की बैठक हुई थी, पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली में, और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा ने। ठीक दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक हुई, उसके स्थायी अध्यक्ष बनाया गया संविधान सभा का, वो थे राजेंद्र प्रसाद। तो 11 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा का प्रस्ताव रखा, ठीक है, और जो 11 दिसंबर को, सॉरी 22 दिसंबर को पारित हुआ, जिसके अनुसार संविधान सभा ने दृढ़ और गंभीर निश्चय व्यक्त किया कि भारत को स्वतंत्र प्रभुत्वपूर्ण गणतंत्र बनाना है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य थे? देखिए, प्रारूप समिति में टोटल सात मेंबर थे, ठीक है, इन सातों में एक थे अध्यक्ष, वो थे भीमराव अंबेडकर, और छह अन्य सदस्य थे। और एग्जाम के फेवरेट हैं, बहुत पूछते हैं। एन गोपाला स्वामी अयंगर, ये थे, नेहरू नहीं थे। अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर थे, पटेल नहीं थे। सातों का सातों का नाम याद रखना, ठीक है। पटेल से भी वैसे एलिमिनेट हो जाता, चार गया, चार गया, चार गया, एक और तीन।
तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में गठित संविधान सभा की प्रारूप समिति में, ठीक है, अंबेडकर को मिला के छः सदस्य थे, टोटल सात हो गए। कौन कौन थे वो? K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, B L Mitra, D P Khaitan, N Gopalaswami Ayyangar, Alladi Krishnaswami Ayyar. एक चीज़ यहाँ इंपॉर्टेंट है, डी पी खैतान की मृत्यु हो गई थी उन्नीस सौ अड़तालीस में, तो इनके स्थान पर किसे सदस्य बनाया गया वो भी पूछा जाता है, और बी एल मित्र के स्थान पर किसे सदस्य बनाया गया, इन दो के स्थान पर किसी दो को सदस्य बनाया गया था, उनका नाम याद रखिएगा। तो इसमें बी एल मित्र के स्थान पर एन माधवराव को और डी पी खैतान की मृत्यु उन्नीस सौ अड़तालीस में हो गई, तो उसके कारण जो है टी टी कृष्णमाचारी को प्रारूप समिति के सदस्य के रूप में शामिल किया गया था। तो दो लोग शामिल हुए थे, कौन कौन? टी टी कृष्णमाचारी और एन माधवराव। एन माधवराव किन के स्थान पर? बी एल मित्र के स्थान पर, और T T Krishnamachari D P Khaitan के स्थान पर, याद रखना। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। संविधान सभा की स्थापना निम्नलिखित में से किस आयोग या योजना की सिफारिश पर की गई? इसका उत्तर तो पता ही होगा आपको, कैबिनेट मिशन योजना। तो देखिए, ब्रिटिश प्रधानमंत्री सर क्लीमेंट एटली ने 22 जनवरी 1946 को भारत में एक उच्च स्तरीय कैबिनेट मिशन को भेजने का निर्णय लिया। इसके लिए उन्होंने कैबिनेट मंत्रियों का एक तीन सदस्यीय मिशन, जिसके सदस्यों में sir Stafford Cripps, A V Alexander और पैथिक लॉरेंस थे, भारत भेजा। सर पैथिक लॉरेंस जो है कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे। कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर ही भारत के संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में एक प्रारूप समिति जो बनी थी ना, जिसमें टोटल सात मेंबर थे अंबेडकर को मिलाकर, उसका गठन कब हुआ था? डेट बता दीजिए एग्जैक्ट। और प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये, बताइए क्या है एग्जैक्ट डेट? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस है, ठीक है, छियालीस को तो वैसे ही हटा देना। तो प्रारूप समिति का गठन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था, जिसमें अंबेडकर को मिलाकर सात सदस्य थे, अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। दसवां प्रश्न है, संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधियों का चयन किस प्रकार किया गया था? तो जहाँ प्रत्यक्ष जैसी चीज़ दिखे ना, प्रत्यक्ष जैसी चीज़, उसको सबसे पहले हटा दीजिए, ठीक है। गवर्नर जनरल द्वारा मनोनीत नहीं, कांग्रेस मुस्लिम लीग द्वारा मनोनीत नहीं, देसी रियासतों के राजाओं द्वारा मनोनीत और ब्रिटिश सॉरी विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित, ठीक है, अप्रत्यक्ष रूप से वो भी। तो कैबिनेट मिशन 1946 के द्वारा संविधान सभा के कुल सदस्य 389 थे, जो पूर्व की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित किए गए और देसी रियासतों के शासकों द्वारा मनोनीत किए गए।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। भारतीय संविधान के निर्माण में कुल कितने सत्र आयोजित किए गए थे? तो चूंकि ऑप्शन में ग्यारह बारह दोनों हैं तो बताया था अभी, ठीक है, ग्यारह दिन लगे थे, ग्यारह अधिवेशन हुए थे, लेकिन एक दिन हस्ताक्षर वाला भी तो काउंट करेंगे ना, तो कुल मिलाकर बारह। पूछा क्या कुल कितने सत्र, अगर बारह नहीं है तो ग्यारह भी सही हो जाएगा। तो भारतीय संविधान निर्माण में संविधान सभा को दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा। इस दौरान कुल ग्यारह अधिवेशन हुए। ग्यारहवें अधिवेशन के अंतिम दिन यानी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अडॉप्ट किया गया, ठीक है, अंगीकृत कह सकते हैं, अधिनियमित कह सकते हैं, आत्मसमर्पित कह सकते हैं। इन ग्यारह अधिवेशन के अतिरिक्त संविधान सभा द्वारा पुनः चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को एक अधिवेशन रखा गया, जिसमें संविधान सभा के सदस्यों द्वारा संविधान पर हस्ताक्षर किए गए थे। तो कुल मिलाकर कितने अधिवेशन हुए? बारह अधिवेशन। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? कौन है संवैधानिक सलाहकार? बी एन राव। तो संविधान सभा के सलाहकार के रूप में सर बेनेगल नरसिंह राव, ये पूरा नाम भी याद रखना, ठीक है, बी एन राव का ही नाम है, इनको नियुक्त किया गया। और बाद में इन्होंने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वर्ष उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ बावन तक भारत का प्रतिनिधित्व भी किया। तेरहवां प्रश्न है, पूरी दुनिया में लिखित संविधान का प्रारंभ किसने किया सब, सबसे पहले? कौन सा देश है वो? वो है अमेरिका। तो विश्व में सबसे पहले लिखित संविधान की व्याख्या संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई और अमेरिका में चार मार्च 1789 को संविधान लागू किया गया और इसको अडॉप्ट, अडॉप्ट कब किया था अमेरिका ने? फिलाडेल्फिया सम्मेलन में किया था दो साल पहले सत्रह सौ सतासी में। ब्रिटेन के संविधान की बात करें तो ब्रिटेन का संविधान अलिखित संविधान का उदाहरण है और भारत का संविधान विश्व में सर्वाधिक बड़ा लिखित संविधान का उदाहरण है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम का भारत के संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ा? वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस, यानी भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। तो भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस का रहा। इस अधिनियम से भारत के संविधान में लगभग दो सौ पचास अनुच्छेदों को सीधे सम्मिलित किया गया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। पंद्रहवां प्रश्न है, भारतीय संविधान का सुलेखन किसके द्वारा किया गया था? अब ये नहीं पूछ रहा कि अंग्रेजी भाषा में या हिंदी भाषा में, ठीक है, सीधे सुलेखन पूछ रहा है, क्योंकि दो लोग हैं सुलेखन से जुड़े। अंग्रेजी भाषा के लिए हैं प्रेम बिहारी नारायण रायजादा और हिंदी भाषा के लिए हैं वैद्य जी। वैसे भी वैद्य जी यहाँ पर है तो नहीं, ठीक है, तो प्रेम बिहारी नारायण ही इसका सही उत्तर होगा।
तो देखिए, भारतीय संविधान का सुलेखन अंग्रेजी भाषा में प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा इटैलिक शैली में किया गया, जबकि हिंदी में यानी देवनागरी लिपि में देवनागरी लिपि में संविधान का सुलेखन का श्रेय जाता है वसंत कृष्ण वैद्य को। ठीक है, याद रखिएगा, हिंदी देवनागरी में सुलेखन वसंत कृष्ण वैद्य और अंग्रेजी भाषा में सुलेखन प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। बाकी तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया और 26 जनवरी 1950 को लागू कर दिया गया। 26 जनवरी को लागू हुआ, इसलिए 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, रिपब्लिक डे। ठीक है, और 15 अगस्त इंडिपेंडेंट डे। तो 15 ये प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, एक बार तो कर ही लेना इंडियन पॉलिटी के। धन्यवाद।